दूसरी बात यह है कि आपने जो हिंदी के हवाले से सवाल किया कि ये हिंदी का छंद है, तो आप मुझे ये बताइए कि आधुनिक काल के किसी भी बड़े कवि साहित्यकार का मुझे नाम बता दीजिए और उनका एक भी दोहा कोट कर दीजिए कि उन्होंने कोई हिंदी में दोहा कहा हो। छन छन छवि की छाक को छैला छैल छकाई।
क्या बात है,
छन छन छवि की छाक को छैला छैल छकाई, छठे छठे क्यों फिरत हो मोह मूर्छा छाई।
क्या बात है।
मैंने रैदास का एक पद निकाला और मुझे बड़ी हैरानी हुई कि उस पद में, एक पद में चौदह फारसी के अल्फाज और नौ अरबी के थे।
अच्छा, अरे
अब वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ कि या रामा एक तू दाना, तेरी आदि भेक ना, तू सुल्तान सुल्ताना, बंदा सकिस्ता अजाना, मैं बदियानत ना नजर दे, दरमंद बरखुरदार, बेअदब बदबख्त बौरा बेअकल बदकार, मैं गुनहगार गरीब गाफिल कम दिली दिलतार, तू कादिर दरिया जिहावन, मैं हिरसिया हुसियार, ये तन हस्त खस्त खराब, खातिर अंदेसा बिसियार।
हम्म। आदाब अर्ज़ दोस्तों, Radio Urdu पर आपका इस्तकबाल है। आज की guftugu बहुत दिलचस्प होने वाली है। उसका सबब यह है कि जिस ज़माने में न urdu थी न हिंदी थी, बल्कि हिंदवी कही जाती थी, उस ज़माने में भी बहुत सारे असनाफ़ सुखन थे। और urdu में ख़ास तौर पर अगर ये देखा जाए तो आज के तारीख़ में urdu की जो रिवायती असनाफ़ हैं उनमें ले दे करके एक ghazal ऐसी सिन्फ़ है कि जिसका शोर काफ़ी ज़्यादा सुनाई देता है। urdu में भी बहुत सारे असनाफ़ हैं, मिसाल के तौर पर रुबाई है, मरसिया है, कसीदा है, मसनवी है। ये असनाफ़ कहीं बहुत कम कम या कहीं कहीं खाल खाल सुनाई देती हैं। इसी तरह urdu के पैदाइश से पहले की एक सिन्फ़ है दोहा। दोहा गोई अपने आप में एक बहुत अहम और बहुत बेइंतहा हसीन सिन्फ़ है। आज हम दोहे के सिलसिले में दोहे की तारीख़ और दोहे के की ज़बान, दोहे के उरूज और दोहे के ज़वाल के असबाब के ऊपर guftugu करेंगे। हमारे आज के मेहमान हैं Anas Khan साहब। Anas Khan साहब से का तारुफ़ कुछ यूँ है कि Anas Khan साहब अपने प्रोफेशन के एतबार से एक इंजीनियर हैं, लेकिन उन्होंने अपनी सारी उम्र, बल्कि यूँ कहें कि सारी उम्र तो नहीं, अल्लाह आपको बहुत दिन जिलाए, अब तक की उम्र आपने Anas साहब ने दोहे पर ही सर्फ की। दोहे के दोहे को पढ़ना, दोहे कहना, दोहे सीखना। आपकी एक किताब Anas ke Dohe के नाम से भी बाज़ार में मौजूद है, जो urdu रस्मुल ख़त में है और urdu के दोहे हैं और बड़े कमाल के दोहे हैं। Anas साहब, आपका बेहद शुक्रिया कि आपने Radio Urdu को वक्त दिया।
Thank you.
हम चाहते हैं कि आप, पहला सवाल तो आपसे ये है कि urdu से दोहों का क्या ताल्लुक़ है, इसके ऊपर ज़रूर आप रोशनी डालें।
भाई ये बिल्कुल वैसा ही सवाल है जैसे कि कबीर का आईफोन से क्या ताल्लुक़ है। भाई अगर तारीख़ देखी जाए दोहे की तो दोहा अपभ्रंश काल से अगर हम देखें आठवीं सदी से, तो आज दोहे को, बल्कि हम आठवीं सदी से भी नहीं देखेंगे, दोहा उससे पहले था। जो हमारी दूसरी ज़बानें थीं उससे पहले अपनी पाली ज़बान थी, पाली में गाथा था, थेर गाथा, थेरी गाथा, उसी से इवॉल्व होता हुआ दोहा आज हम तक पहुंचा है। तो अगर तारीख़ हम तब से दोहे की आज तक देखें तो दोहे की तारीख़ अट्ठाईस सौ बरस हो गई है। अब urdu ज़बान, urdu ज़बान बिल्कुल नई ज़बान है, तकरीबन ढाई तीन सौ साल पुरानी ज़बान, और मंझी urdu तो डेढ़ दो साल, साल पुरानी ज़बान है, और इतना ही अरसा हुआ है कि दोहा मफकूद हो गया, दोहा विलुप्त हो गया। तो जब दोहा था तो urdu वजूद में ही नहीं आई थी, और जब दोहे का दौर था तो urdu ज़बान वजूद में नहीं आई थी। तो इसलिए अब ये कह पाना कि हम आधुनिक urdu में तो हम नहीं कह पा कह सकते, और इस तरह हमारे सामने कोई मिसालें भी नहीं हैं कि हम जो अगर कोई हम दोहा जो हमारी समझ में दोहा अपने तकाज़ों पे पूरा उतरता हो, ऐसे दोहे urdu में मौजूद हों तो थोड़ी सी मायूसी होगी। हाँ, लेकिन अब एक दूसरी डिबेट है इस ज़बान को लेके, और एक बहुत पुरानी डिबेट है कि हिंदी पुरानी है कि urdu पुरानी है। बहरहाल ये दोनों जो है खड़ी बोली से ही निकली हुई ज़बानें, दोनों ज़बानें हैं। और अगर दोनों की ग्रामर देखी जाए तो लगभग एक जैसी है। और जैसे कि हम कहते हैं क्रिया वर्ब ऑलमोस्ट एक जैसा है और सहायक क्रिया तो बिल्कुल ही एक है दोनों ज़बानों की, जो ऑक्सिलरी वर्ब है।
हम्म। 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 हम्म।
अब बात यह है कि दोनों urdu और हिंदी अलहदा ज़बानें कैसे होती हैं, वो उसकी वोकेबलरी से पता चलता है कि भाई ये दो अलग ज़बानें हैं। तो अगर हम इससे अंदाज़ा लगाएं कि भाई कब से आज जो हम urdu इस्तेमाल, पुराने ज़माने में भी हम कहते हैं कि urdu थी, तो जो फ़ारसी आमेज़ लफ्ज़ थे ज़बान में जब आ जाते तो, तो हमें आज भी वही अंडरस्टैंडिंग है कि भाई अब ये urdu है, और थोड़ी संस्कृत के लफ्ज़ आने लगे तो लगने लगता है कि हाँ ये हिंदी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस हिसाब से अगर देखा जाए urdu का रिश्ता, क्योंकि भाई हिंदी की तरफ भी कहते हैं पुरानी हिंदी, अपभ्रंश को कहते हैं कि भाई पुरानी हिंदी है। तो अगर हम पुरानी urdu की बात करें कि उस ज़माने में तो पुरानी urdu तो वही हुई कि भाई अवधी ज़बान में ज़्यादा कहा जा रहा था भक्ति काल में।
हम्म। हम्म।
तो उस वक्त जब अवधी या और बाद में जो आपका रीति काल था तो ब्रज में दोहे ज़्यादा कहे जा रहे थे, सूर थे, Raskhan थे, दोहे कह रहे थे।
हम्म।
अवधी में अपने सूफिया इकराम रहे, या फिर कबीर भी बनारस के थे, अवधी में ही कह रहे थे, रैदास भी अवधी में कह रहे थे, मलूक भी अवधी में कह रहे थे, Tulsi Das भी अवधी में कह रहे थे बाद में।
हम्म।
तो तो अब अगर हम ये देखें कि urdu का असर कितना था, तो हमें ये देखना होगा कि फ़ारसी और अरबी के कितने अल्फाज इस्तेमाल हो रहे थे उनके यहाँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भाई urdu क्या ट्रीटमेंट क्या था, क्योंकि ट्रीटमेंट का के उन फ़ारसी और अरबी के लफ्ज़ों का किस तरह का ट्रीटमेंट था।
जी। ज़ाहिर है।
क्योंकि एक बात ये भी है कि एक हल्का है जो ये भी कहता है, हिंदी में भी वो हल्का है और urdu में भी है, जिसका मानना ये है कि ये जो छंद है ये सिर्फ अवधी या ब्रज का ही छंद है।
हम्म।
तो उसके लिए मैं कुछ आ, मेरी नज़र से गुज़रा तो मैं वो कोट कर देता हूँ। मैं दो दोहे पढ़ता हूँ, कबीर के दोहे, जो कबीर का ऑथेंटिक कबीर ग्रंथावली है। मैं ग्रंथावली से कबीर के दो दोहे पढ़ रहा हूँ। अब आप ये देखिए कि इसके अंदर फ़ारसी और अरबी के लफ्ज़ों का ट्रीटमेंट कबीर इस्तेमाल उस ज़माने में कर रहे हैं, मतलब पंद्रहवीं सदी में आ, हम ये कह सकते हैं कि urdu ज़बान का इस्तेमाल था पंद्रहवीं सदी में, पुरानी urdu कहेंगे हम भी।
जी। हम्म। हम्म।
तो कबीर गाफिल क्यों करे आया काल नजीक, ये नज़दीक है, वो गाफिल है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उर्द कबीर गाफिल क्या करे आया काल नजीक, कान पकड़ के ले चला ज्यों अज यही खटीक।
वाह।
अब आप एक और दोहा देखें, कबीर ग्रंथावली से ही ये दोहा है। पियारस पियासो जानिए उतरे नहीं खुमार।
आहा।
पियारस पिया सो जानिए उतरे नहीं खुमार, नाम अमल माता रहे पिए अमीर सार।
उतरे नहीं खुमार। क्या बात है।
अब ये रहे कबीर। अब कबीर के ही कुछ लोग ये कहते हैं, भाई एक मत है कि कबीर के समकालीन उसी दौर के रैदास भी थे और थे बनारस के ही, ज़बान अवधी थी, और चलिए समकालीन भी नहीं होंगे तो 30-40 साल बाद के रहे होंगे रैदास, तो वो एक ही दौर था रैदास का भी।
हम्म हम्म
मैंने रैदास का एक पद निकाला और मुझे बड़ी हैरानी हुई कि उस पद में, एक पद में 14 फारसी के अल्फाज और 9 अरबी के थे।
अच्छा। अरे वाह।
अब वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ कि या रामा एक तू दाना, तेरी आदि भेक ना, तू सुल्तान सुल्ताना, बंदा सकिस्ता अजाना, मैं बदियानत ना नजर दे, दरमंद बरखुरदार, बेअदब बदबख्त बौरा, बेअकल बदकार, मैं गुनहगार गरीब गाफिल, कमदिली दिलतार, तू कादिर दरिया जिहावन, मैं हिरसिया हुसियार, ये तन हस्त खस्त खराब, खातिर अंदेसा बिसियार।
हम्म
ये कह रहे हैं रैदास। तो अब कबीर के यहाँ हमें नज़र आती है फ़ारसी अरबी का ट्रीटमेंट। और ख़ास बात यह है कि हम जो ट्रीटमेंट कर रहे होते हैं, आज अगर हम हिंदी की कविताएं कह रहे हों या urdu की ghazal कह रहे हों, तो हम क्या करते हैं कि डायलेक्ट का ख्याल नहीं रखते बिल्कुल।
हम्म हम्म हम्म
होता क्या है कि हर ज़बान का अपना डायलेक्ट होता है और हर इलाकाई बोली का अपना डायलेक्ट होता है, लफ्ज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बात यह है कि किस डायलेक्ट में।
हम्म
तो अभी हम पढ़ रहे थे कि फ़ारसी और अरबी उसका ट्रीटमेंट कैसा था, उन्होंने उसी अवधी डायलेक्ट में उसको इस्तेमाल किया और वो बहुत ही खूबसूरती से पिरोते चले गए और वो बात बन गई।
हम्म हम्म
तो अगर हम आज के दौर में ये कहते हैं कि नहीं भाई urdu में हम दोहे नहीं कह सकते, तो ये बेईमानी होगी।
हम्म हम्म
जब कबीर कह सकते हैं, रैदास कह सकते हैं, मलूक के यहाँ बहुत है भाई। ये तो चलिए संत संतों की बात हो गई। अब Bihari, Bihari कोई संत नहीं थे, Bihari was pure doha poet और उसका उसने दोहे को एकदम पीक पे पहुंचा दिया था Bihari ने।
हम्म हम्म
और Bihari की जो फ़न दोहा निगारी में कोई सानी नहीं है, हम किसी से कंपैरिजन नहीं कर सकते भाई। दूसरे संत हों या सूफ़ी हैं, वो इसलिए उनकी ग्रेटनेस ये है कि उनकी फ़िलॉसफी उनको ग्रेट बनाती है, लेकिन उनका फ़न नहीं उनको ग्रेट बना रहा है फ़न दोहा निगारी में।
हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल।
लेकिन वो काम आ, करके दिखाया जो एकदम एक्मे पे पहुंचा दिया दोहे को, वो काम किया आ, Bihari ने।
हम्म।
तो Bihari ने, मैं Bihari की Satsai पढ़ रहा था तो मुझे बड़ी हैरानी हुई पढ़ के Bihari को कि Bihari ब्रज में कर रहा था, क्योंकि ये रीति काल का था, रीति काल में ज़्यादा ब्रज में दोहा निगारी हुई है।
हम्म हम्म हम्म
तो वो कह रहा है कि लिखन बैठ, ये दोहा है, दोहे का मैं एक मिसरा पढ़ रहा हूँ Bihari का, कि लिखन बैठ जा की सभी गह गह गर्भ गुरूर।
हम्म। क्या बात है।
लिखन बैठ, मैं लिखने बैठा, उसकी शबी गहे गहे गर्भ गुरूर, गुरूर गुरूर और शबी, उसने दो अपने अरबी के लफ्ज़ इस्तेमाल कर दिए।
हम्म। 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 इस्तेमाल किया।
और उसने किस तरह इस्तेमाल करे, उसने उसी डायलेक्ट में ब्रज के इस्तेमाल कर दिए।
हम्म।
और ऐसे सैकड़ों दोहे जिसमें अरबी फारसी आपको बहुतात मिलेगी उसकी Satsai में, तो ये सबके मिलेगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये, ये हम नहीं कह सकते कि सूफियों के यहाँ ही मिला, सूफियों के यहाँ तो है ही, लेकिन मैं सूफी को इसलिए कोट नहीं कर रहा हूँ कि उनकी ज़बान ही फारसी थी, उनके यहाँ तो आएगा ही।
हम्म।
और ये सिलसिला तेरहवीं सदी से शुरू हो गया है।
बिल्कुल।
कबीर भी मैं जो कोट कर रहा हूँ पंद्रहवीं सदी कोट कर रहा हूँ। शरफुद्दीन याह्या मनेरी, उनके दोहे पढ़िए, उनके दोहों में आपको फर्स, फारसी और अरबी दोनों के लफ्ज़ मिलेंगे।
हम्म।
तो तेरहवीं सदी से ये इब्तिदा हो चुकी थी, जब खड़ी बोली बन रही थी और उसके सैकड़ों साल बाद आधुनिक urdu हिंदी आई हैं, उससे उस दौर में फ़ारसी और अरबी का इस्तेमाल खड़ी बोली के पूरा विकसित होने से पहले ही दोहों में हो चुका था और बहुत सक्सेसफुली इस्तेमाल कर रहे थे ज़बान को।
हम्म। हम्म। बहुत बहुत शुक्रिया। एक और बड़ा अहम सवाल आता है सामने कि जब कोई नया दोहा निगार दोहा कहना शुरू करता है या दोहा कहना चाहता है तो उसकी ज़बान क्या होनी चाहिए? इसलिए कि एक तरफ तो ये कहा जाता है कि दोहा जो है वो हिंदी ज़बान की सिन्फ़ है और दूसरी तरफ urdu के उदबा ने और स्कॉलर्स ने भी किसी हद तक इस बात को मान लिया है कि दोहा जो है वो हिंदी की सिन्फ़ है, urdu की सिन्फ़ नहीं है। तो इस सिलसिले में आपका क्या ख़्याल है कि दोहे की ज़बान क्या होनी चाहिए?
देखिए, जब तक जो दोहे की ज़बान की बात है तो ये आम तौर पे ये डिबेट रहती है कि ये दोहा हिंदी का है, मतलब दौरे हाजिर में तो ये दोनों ही दो ही ज़बानें हैं अभी, कि urdu का है कहा जाना चाहिए कि हिंदी में कहा जाना चाहिए, urdu की सिन्फ़ है कि ये हिंदी की सिन्फ़ है, ये एक बड़ी डिबेट है।
तो अगर हम दोहों को, जैसे मैंने अभी कहा कि दोहा जो है वो तो इसका जो ये वजूद में आया अपने पूरे सब तकाज़ों के साथ, वो आपकी आठवीं सदी थी, ठीक है, और वो अपभ्रंश था और अपभ्रंश काल को कहा गया कि ये दोहा काल ही था। तो पहली बात कि दोहा जो है वो जिस ज़बान में वजूद में आया था वो ज़बान ही वजूद में नहीं है।
हम्म।
उसके बाद दोहा वहाँ से ट्रैवल करता हुआ फिर आपकी दूसरी इलाकाई बोलियों तक पहुँचा, जैसे अवधी पहुँचा, ब्रज पहुँचा।
हम्म। हम्म।
अब ये कहना कि doha urdu में कहा जा सकता है कि नहीं कहा जा सकता है, या फिर वो मखसूस ज़बान का छंद है, तो अपभ्रंश के बाद वो सिंधी में भी पहुँचा, वो पंजाबी में भी पहुँचा, वो अवहट्ट में भी पहुँचा, वो मैथिली में भी पहुँचा, है राजस्थानी में भी पहुँचा, वो पंजाबी में भी पहुँचा, फिर उधर अवधी में भी पहुँचा, दोहा ब्रज में भी पहुँचा।
हम्म। हम्म।
जब दोहा सारी बोलियों में, इलाकाई बोलियों में कहने लग कहा जाने लगा, तो भाई ऐसी urdu ज़बान में क्या खामी है, क्या कमज़ोरी है ज़बान की कि इसमें नहीं कहा जा सकता दोहा?
बिल्कुल।
हर बोली में कहा जा सकता है, लेकिन वो urdu में नहीं कहा जा सकता। तो मुझे नहीं लगता कि urdu इतनी कमज़ोर ज़बान है कि उसमें उसको बरता नहीं जा सकता।
हम्म।
दूसरी बात कि अगर ये कहा जाए कि भाई ज़बान बहुत नाजुक ज़बान है, बड़ी मखमली ज़बान है, तो दोहा जो रीति काल में आके अपने चरम पे पहुंचा है वो श्रृंगार की वजह से पहुंचा है, और उसको Bihari ने पहुंचाया है श्रृंगार रस में। सूफियों ने हमारे अपने जो है खून पसीने से सींचा है दोहे को, तो सूफियों का कंट्रीब्यूशन तो श्रृंगार में ही है, मोहब्बत की शायरी कर रहे थे। तो श्रृंगार में दोहा अपने जिस वजूद में आया, जिस शक्ल में आया, वो बेहद हसीन और ख़ूबसूरत शक्ल थी दोहे की। चाहे आप तसव्वुफ़ की शायरी कर रहे हो, चाहे आप शायरी कर रहे हो, फ़लसफ़े की शायरी कर रहे हो।
हम्म। फ़लसफ़े की हो।
तो इसलिए अब रही बात कि भाई हिंदी की, तो जैसे मैंने कहा कि urdu भी एक आधुनिक ज़बान है, इसी तरह हिंदी भी आधुनिक, एक ही वक्त से निकली, एक ही वक्त में वजूद में आई हैं ये दोनों ज़बानें, और दोनों नई ज़बानें हैं, हिंदी और urdu.
हम्म।
अब दोहा, अच्छा मुझे एक वाक़या याद आया कि आ, मैं पढ़ रहा था दुलारे लाल भार्गव को, आ, तो मुझे ये क्यूरियोसिटी हुई जानने की भाई कि ये ब्रज में कि आधुनिक काल में कहा गया है कि नहीं कहा गया है, क्योंकि आधुनिक काल में आ, कुछ लोगों का मानना यह है कि आधुनिक काल तक आते आते दोहा विलुप्त हो गया, दोहा मफकूद हो गया, कि कोई ऐसा हमारे सामने कोई मिसाल नहीं मिलती कि वैसे दोहे कहे हों।
हम्म। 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 हम्म।
तो मुझे एक दो नाम मिले जिसमें एक दुलारे लाल भार्गव का था और काफ़ी बड़ा नाम है दोहे में, तो ये उनके ख़ानदान से हैं मुंशी नवल किशोर।
अच्छा।
हाँ, लखनऊ में मुंशी नवल किशोर प्रेस, नवल किशोर प्रेस जो थी यही चला रहे थे, और निराला के साथ भी इनका एक रिसाला था, और एक मुंशी प्रेमचंद के साथ जो एक रिसाला निकालते थे जिसके चीफ एडिटर मुंशी प्रेमचंद थे।
हम्म। हम्म। अच्छा।
हाँ, तो काफ़ी काम इन्होंने किया है हिंदी हिंदी के लिए स्पेशली, इन्होंने हिंदी प्रमोशन के लिए।
जी।
तो इनकी बायोग्राफी में पढ़ रहा था, तो बायोग्राफी पढ़ते हुए बड़ा एक दिलचस्प चीज़ सामने आई। ये काम कर रहे थे हिंदी के लिए। अच्छा, उस वक्त क्या हुआ था कि ये इनकी जो दोहावली आई है, ये 1935 में आई।
अच्छा।
हाँ, दुलारे दोहावली।
हम्म
तो 1935 मतलब कि आज़ादी से पहले।
हम्म।
1971 में गालिबन इनका इंतकाल हो गया था, आज़ादी के काफ़ी बाद।
हम्म।
तो ये हैं उसी दौर के।
हम्म।
तो अब मज़े की बात ये थी कि जब इनके दोहे पढ़े, इनकी बायोग्राफी पढ़ी, तो पता ये चला कि वहाँ पे ओरछा नरेश एक अवार्ड दिया करते थे, हैं।
हम्म। हम्म।
तो वो पुरस्कार, देव पुरस्कार, वो बड़ा मशहूर होता था, जिसे भी मिल जाए साहित्य में बहुत बड़ी बात मानी जाती थी।
हम्म। हम्म।
तो वो पुरस्कार उस दौर में इनकी दुलारे की Satsai आ चुकी थी, नहीं Satsai तो नहीं थी, यही दोहावली आ चुकी थी, लेकिन उनको मिला नहीं और वो मिल गया किसी खड़ी बोली वाले को,
हम्म। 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 हम्म।
हिंदी के नाम पे।
हम्म।
तो कई साल तक वो हिंदी को मिलता रहा वो अवार्ड।
हम्म।
तो उस वक्त एक टसल चल रही थी ब्रज में और हिंदी में।
हम्म। हम्म।
तो वो ये चल रही थी कि ये सारे पुरस्कार और फंड्स हिंदी वालों को क्यों दे दिए जाते हैं।
हम्म।
तो उसका उसकी रीज़न था ये कि भाई एक ज़बान का विकास हो रहा है, वो डेवलपमेंट स्टेज में है, तो उसके लिए फंड्स दिए जा रहे थे, अब उसके फ़रोग़ के लिए अवार्ड्स दिए जा रहे थे। तो ये तो उस दौर की बात हो गई। लेकिन जब आज हम बात करते हैं तो हमें ये बताया जाता है कि ये जो ब्रज है ये हिंदी है, अवधी जो है वो हिंदी है।
हम्म।
और जब हम पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि टसल थी दोनों ज़बानों के बीच में, और दोनों को दोनों अलग ज़बानें हैं, ब्रज अलग है और और ये ये तो खड़ी बोली है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। जी।
तो अब हिंदी ज़बान जो है,
तो वो उन्होंने अपने उसमें आपने उनकी जीवनी जो पढ़ी उसमें क्या देखा आपने? आप कुछ बता रहे थे
हाँ, उनकी जीवनी में यही था कि उनको वो अवार्ड नहीं मिला।
हाँ हाँ।
और जो पुरस्कार था, देव पुरस्कार, वो उन्हें नहीं मिला, वो मिला खड़ी बोली वाले को।
अच्छा।
तो उससे क्या हुआ कि डिसअपॉइंटमेंट हुआ, मायूस हुए कि भाई ये अवार्ड नहीं मिला। लेकिन बाद में उनको वो अवार्ड दिया गया, थोड़ा लेट हुआ, लेकिन अवार्ड उनको देव पुरस्कार बाद में उनको मिला लेटर, लेकिन तब नहीं मिला। तो वो यही लिखा था कि उसकी वजह ये थी कि तब विकास में आ रही, विकास हो रहा था हिंदी भाषा का, तो उसके फ़रोग़ के लिए अवार्ड्स और फंड्स सब हिंदी को दिए जा रहे थे। तो वहाँ साफ वाज़ेह हो रहा है कि ये दो बिल्कुल अलग चीज़ें हैं, ब्रज अलग ज़बान है और हिंदी अलग ज़बान है।
हम्म। हम्म।
ठीक है। अब जाके आज हम जब बात करते हैं तो ये होता है कि ये urdu का तो छंद है नहीं, ये तो हिंदी का छंद है।
हम्म।
हिंदी का छंद कैसे है? अरे ये तो ब्रज में देखो, सारे दोहे तो ब्रज में है, सारे दोहे तो अवधी में है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब ब्रज, अवधी, सिंधी, पंजाबी सब हिंदी हो गई है।
हम्म। हम्म।
और urdu जो है वो जो आधुनिक urdu है, आज से डेढ़ दो सौ साल पुरानी, वह वो urdu एक अलग खड़ी हुई है और बाकी सारी ज़बानें मिलके एक हिंदी ज़बान हो गई, जबकि urdu और हिंदी एक हैं असल में, और ब्रज अवधी बिल्कुल मुख्तलिफ हैं urdu और हिंदी से।
हम्म। बिल्कुल। जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो अब ये तो एक बात है। दूसरी बात ये है कि आपने जो हिंदी के हवाले से सवाल किया कि ये हिंदी का छंद है, तो आप मुझे ये बताइए कि आधुनिक काल के किसी भी बड़े कवि साहित्यकार का मुझे नाम बता दीजिए और उनका एक भी दोहा कोट कर दीजिए कि उन्होंने कोई हिंदी में दोहा कहा हो। भाई चाहे वो आपके निराला हो, चाहे हरिवंश राय बच्चन हो, चाहे आ, आपके नागार्जुना हो, चाहे वो आपकी महादेवी वर्मा हो, कोई भी पोइट हो हिंदी का, चाहे ये तो छोड़िए आप, इब्तिदा बाबा आदम कौन है आधुनिक urdu के? भारतेंदु हरिश्चंद्र।
हम्म, आधुनिक हिंदी के।
भारतेंदु हरिश्चंद्र की नस्र हिंदी में मिलती है, लेकिन उनके दोहे सब ब्रज में हैं, सारे दोहे ब्रज में हैं।
हम्म। अच्छा।
और उनके साथ के जितने कवि उस दौर के थे, हिंदी पे जो काम कर रहे थे, उन सब के दोहे ब्रज में हैं
हम्म। हम्म। ये मज़े की बात है।
और उनकी जो नस्र है वो हिंदी में है, हैं?
हम्म।
तो बात ये है कि आज तक मुझे खुद हैरानी होती है ये चीज़ देख के कि ये ये जो एक मिथ है ये कहाँ से बन रही है कि ये इस इस एक ज़बान से टैग कर दिया जाए किसी एक सिन्फ को, ये आप ज़्यादती कर रहे हो उस सिन्फ के साथ।
हम्म।
हिंदी में बिल्कुल कहा जाना चाहिए दोहे को, लेकिन दूसरी ज़बानों में भी कहा जाना चाहिए, urdu में भी कहा जाना चाहिए दोहे को, क्यों नहीं कहा जाना चाहिए? तो ये कह देना कि ये हिंदी की सिन्फ है, भाई हिंदी की सिन्फ है तो हिंदी में किसी ने तो दोहा कभी कहा होगा।
हम्म।
आपने किसी कोर्स बुक में हिंदी का दोहा देखा? आपने किसी भी महाकवि को, हिंदी के बड़े कवि को, मैं इनकी बात नहीं कर रहा कि आज मैं आप किसी का नाम ले लें, कोई किसी पंडाल वाले मंच पे जाता हो और आप कहें देखिए वो दो दोहे पढ़ के आया था, मैं उनकी बात नहीं कर रहा।
हम्म, जी।
मैं बात ये कर रहा हूँ कि हिंदी के किसी स्कॉलर ने या किसी महाकवि ने जिनको कोर्स में पढ़ाया जाता है, उस, उसने क्या कभी कोई दोहा कहा? मेरी नज़र से तो नहीं गुजरा हिंदी में, मैंने नहीं देखा आज तक, मेरी नज़र से नहीं गुजरा।
हिंदी में।
हाँ, ये बात ज़रूर है कि हिंदी का कंट्रीब्यूशन बड़ा है। आज दोहा कम से कम हम तक, हमारे सूफिया इकराम या हमारे संत हम तक पहुँचे, वो उनकी कड़ी मेहनत है हिंदी वालों की, जो हिंदी के स्कॉलर्स हैं, वो हैट्स ऑफ स्कॉलर्स के लिए कि उन्होंने कितनी मेहनत से कहाँ कहाँ से के म्यूज़ियम से और मंदिरों से और पता लग रहा है बाहर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी तक गए। भाई जायसी का कलेक्शन जब गुप्ता कर रहे थे तो वो तो बाहर अमेरिका तक गए, पता लगा कि उसकी कुछ सफ़े वहाँ हैं, तो कुछ मेरठ की लाइब्रेरी में है, तो कुछ कलकत्ता की में है, पूरी इसी तरह जो है वो नहीं मुल्ला दाऊद का इस तरह उन्होंने कंपाइल किया।
हम्म। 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 हम्म हम्म।
इसी तरह जायसी कंपाइल हुए।
अच्छा उस वो जो वो जो दोहे मिले ओरिजिनली तो उनकी उनका रस्मुल ख़त क्या था?
आ, फारसी फारसी में थे।
अच्छा।
तो
तो इसका मतलब यह कि लिप्यांतरण जिसको कहें, रस्मुल ख़त तब्दील किया गया, आ, वो आ, खड़ी बोली या ब्रज या अवधी में लिखे गए दोहे थे जो फ़ारसी रस्मुल ख़त में लिखे गए
हाँ। हाँ। हाँ फारसी रस्मुल ख़त में थे और हाँ वो देवनागरी में आए।
और उसको फिर देवनागरी में आए।
तो देवनागरी से फिर उन्होंने अपने कोर्स में शामिल, करिकुलम में शामिल किया। अच्छा, हिंदी जो कंट्रीब्यूशन जिसका है उसको ड्यू क्रेडिट मिलना चाहिए।
बिल्कुल।
ये काम हिंदी ने किया कि ट्रांसलेशन का काम बहुत अच्छा किया है। वो सारा संतों को, सूफियों पे तो बहुत काम नहीं किया है, चुनिंदा जो नाम है वो हमें देखने को मिलते हैं, संतों पे काम किया है और वो सारा काम ट्रांसलेट करके देवनागरी में लाए और देवनागरी में कोर्स बुक्स में शामिल किया अपने, भाई करिकुलम में है उनके, और वो पढ़ाया, लोगों तक पहुंचाया, ये बहुत बड़ा काम किया, उसी का क्रेडिट है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छा, उसी से ये एक नज़रिया बन गया कि भाई ये हिंदी की सिन्फ है, क्योंकि हिंदी पढ़ा रही है उसको तो वो बन गई।
जी। हम्म।
लेकिन होना चाहिए ये कि उसका डेवलपमेंट के लिए, क्योंकि दोहे को अगर आप पूरा समझना चाहते हैं, बरतना चाहते हैं, तो आप ये नहीं कर सकते कि मैं सिर्फ हिंदी में ही कहूँगा।
हम्म।
अब ये हो कल को कि आप मत कहो ये तो हमारा है, urdu का है, तो हम urdu में कहेंगे, तो भी दोहे का कोई विकास नहीं होने वाला।
जिस तरह ghazal हर ज़बान में कही जा रही है, मतलब urdu वाले थोड़े ही कहते हैं कि हिंदी वाले ghazal ना कहें, या पंजाबी में भी ग़ज़लें कही जा रही हैं।
हाँ। हाँ, हिंदी भी ghazal कह रहे हैं और और उतनी, और आप देखिए कि ghazal उरूज पे है, हर दिन आगे बढ़ रही है, यही वजह है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, आपने तो ज़िक्र किया कि जदीद दौर के जो हिंदी के असातिज़ा हैं या जो बड़े नाम हैं, वो तो ठीक है कि उन्होंने अवधी या ब्रज में किया है। क्या urdu जो बड़े मशाहिर गुज़रे हैं, क्या उन्होंने बिल्कुल दोहों पे काम नहीं किया?
नहीं, देखिए यहाँ पे बिल्कुल उसका उसकी उलट है। हिंदी में हो ये रहा था कि हिंदी के जो स्कॉलर्स थे उन्होंने बहुत ट्रांसलेशन पे काम किया है, वो नागरी स्क्रिप्ट में लेके आए उसको, और जो पोएट थे हिंदी के कवि, उन्होंने कोई काम नहीं किया। ठीक है, अब आप एक, एक बहुत बड़ा मैसेज है इस बात से कि आ, हम हो सकता है नागवार गुजरे ये बात बहुत लोगों को कि हम आज urdu में बात क्या करते हैं कि urdu के फ़रोग़ के लिए मुशायरे करवाओ, urdu के फ़रोग़ के लिए मुशायरे करवाओ, मुशायरों से urdu का फ़रोग़ हो रहा है।
हम्म।
तो अगर हिंदी वाले भी यही काम कर रहे होते, स्कॉलर्स ने काम ही ना किया होता दोहों पे और सिर्फ कवि दोहे लिख रहे होते, तो क्या दोहा का नाम लेवा कोई होता? उनके स्कॉलर्स ने काम किया। और आज आप देखिए कि बच्चे बच्चे की ज़बान पे दोहा है और हम कबीर के दोहे कोट कर रहे हैं, हैं?
बिल्कुल।
कितने कितनी पुरानी बात हो गई।
बिल्कुल।
तुलसी के दोहे कोट कर रहे हैं, Rahim के दोहे कोट कर रहे हैं, सबकी ज़बान पे है, आम आदमी की ज़बान पे है, ये उनका कंट्रीब्यूशन है।
बिल्कुल।
urdu में इसकी उलट है।
अच्छा।
urdu में यह है कि urdu के स्कॉलर्स ने काम नहीं किया, urdu के पोइट्स ने काम किया।
दोहों पर। हम्म।
अब आप देखेंगे स्कॉलर्स ने ट्रांसलेशंस आप देखेंगे आपको बहुत मायूसी होगी। urdu वालों ने कोई ट्रांसलेशंस नहीं किए, बल्कि फ़ारसी रस्मुल ख़त में ये चीज़ें मिली हैं और उसका हिंदी वालों ने नागरी में किया, लेकिन urdu वालों ने फ़ारसी से urdu भी नहीं किया।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो शायर थे, एक मेरे मुझे एक किताब मिली दोहा रंग के नाम से, तो जहाँ अगर मुझे सही याद आ रहा है तो तकरीबन उसकी फ़हरिस्त में 171 urdu शोरा थे जिनके दोहे दर्ज थे, 171।
अच्छा।
और बड़े मज़ेदार नाम, कतील शिफाई के दोहे, हाँ, और शहरियार के दोहे, अहमद नदीम कासमी के दोहे, और उसमें इन ज़फ़र गोरखपुरी तो खैर उन्होंने तो कहे, उनका मजमा कलाम आया है, मुशायरों में भी पढ़ते थे वो दोहे, और बेकल उत्साही के भी दोहे हैं, निदा फ़ाज़ली तो खैर मशहूर नाम है दोहों में, इनके तो दोहे हैं, लेकिन कई ऐसे नाम थे कि बड़ी हैरानी होती थी कि अरे ये तो बहुत क्लासिकल ghazal के थे, ये भी दोहे कह रहे थे।
अच्छा। हम्म। ज़फ़र गोरखपुरी। हम्म। हम्म।
तो उन लोगों के भी नाम, मतलब शायद ही मैंने, मुझे याद जहाँ तक पड़ रहा है फ़राज़ और फैज़ को छोड़ के ज़्यादातर क्लासिकल urdu पोइट्स के नाम उसमें हैं जिन्होंने दोहे कहे हैं।
हम्म। हम्म।
अपने यहाँ फ़िराक़ गोरखपुरी का भी नाम था उसमें, ज़्यादातर के नाम हैं उसमें दोहों में।
हम्म। ये एक अजीब बात है।
हाँ, ये बड़ी अजीब बात थी कि वो दोहे कह रहे थे, लेकिन फिर मैं वही बात कहूँगा कि जब तक स्कॉलर काम नहीं करते फ़रोग़ नहीं होता किसी भी सिन्फ़ सुखन का।
हम्म। हम्म।
उनके हमारे स्कॉलर्स ने काम नहीं किया और पोइट ने बहुत काम किया, उसका नतीजा ये निकला कि लोग ये कहते हैं कि urdu की सिन्फ़ नहीं है, दोहा urdu में नहीं कहा जा सकता।
हम्म।
इतना काम करने के बाद, और आज से कह रहे हैं भाई, पिछले आप ये देखिए कि जमीलुद्दीन आली मेरे तकरीबन चालीस साल तो मान ही लीजिए।
हम्म।
अगर चालीस साल से मुसलसल दोहा कहा जा रहा है और वो भी मंचों पे कहा जा रहा है और ये कहते हैं भाई मंचों से तो बहुत पॉपुलैरिटी मिलती है और खूब मार्केट भी हुआ, उसके बावजूद भी अगर ये कहा जाए कि दोहा urdu में नहीं कहा गया तो ये हैरानी की बात है।
हम्म। हम्म। सही।
और जहाँ नहीं कहा गया वहाँ ये कहा जाए कि ये हिंदी में ही कहा जाता है तो ये गौर करने वाली बात है।
हम्म। हम्म।
अब ये पता, इससे ये पता चलता है कि स्कॉलर्स की कितनी बड़ी जिम्मेदारी है वाला।
बहुत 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 शुक्रिया। अगला सवाल हमारा एक मुख्तसर सा सवाल है, हालांकि सवाल मुख्तसर है लेकिन बात ज़ाहिर है कि काफ़ी लंबी है कि आपने बहुत सारे क़दीमी ज़बान में दोहा निगारों के बारे में बताया, मगर जदीद दौर में जब urdu और हिंदी यानी हिंदवी से जब ये दो ज़बानें निकलीं जिसको हिंदी और urdu में तकसीम किया गया, तो आ, इस ज़बान में क्या सबब है कि सिन्फ़ दोहा गोई पर इतना ज़बरदस्त इन्हितात है? इसका आपकी आपकी निगाह में इसका क्या सबब है?
देखिए, किसी भी ज़बान को आ, मंझने में सैकड़ों साल लग जाते हैं, तो जब ज़बान को लग जाते हैं तो सिन्फ़ को भी लगते होंगे। ghazal कोई दस बीस साल में नहीं मंझ के यहाँ तक पहुँची है, उसने भी बहुत सारी तहज़ीबें, सक़ाफ़तें, उनका सफ़र तय किया है।
बिल्कुल।
हम्म।
ज़ाहिर है अरब से ईरान, ईरान से यहाँ तक और सैकड़ों साल,
अरब से ईरान, ईरान से लेके यहाँ तक, और सैकड़ों साल का, तब जाके वो ghazal बनी।
बिल्कुल।
तो ज़ाहिर है कि दोहे का भी, किसी भी सिन्फ़ का वही मामला है कि वक्त लगता है।
हम्म।
अब दोहे का पुराना इतिहास है कि आज से नहीं है दोहा, हज़ारों साल से है। तो दोहे में वही हुआ कि दोहा रीति काल में Bihari तक आते आते, जबकि भक्ति काल तक दोहे का ये हुआ कि अपने मज़ामीन में, फ़लसफ़े में बहुत ऊंचाइयों तक पहुंच चुका था दोहा, उरूज पे था। लेकिन जब रीति काल आया तो ज़बान बहुत मंझ गई थी दोहे की, रीति काल आते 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 ज़बान के साथ, क्योंकि अब जो ब्रज दोहे कहें आप, आप देखें ज़बान सूरदास की ज़बान और ब्रज है, और सूरदास के बाद Bihari जिस ब्रज में ज़बान कर रहे हैं वो बिल्कुल फॉर्मल ब्रज है, बड़ी मंझी हुई ब्रज है।
हम्म।
तो ब्रज भी फॉर्मल और इनफॉर्मल है।
बदली है बिल्कुल।
हाँ, और जो आज ब्रज बोली जा रही है ये वो ब्रज नहीं है। आज जो ब्रज बोलने वाले लोग हैं वो उस ब्रज को समझ ही नहीं पा रहे हैं।
हम्म।
तो ज़बान तब्दील होती रहती है, हर दौर में बदलती रहती है। तो ज़बान से बड़ा करीबी रिश्ता होता है किसी भी सिन्फ़ सुखन का।
बिल्कुल।
तो वो ज़बान उस ज़बान में पल रही है। जैसे हम एक मिट्टी है, एक आबो हवा है, एक एनवायरनमेंट है, एक हैबिटेट है, उसे हैबिटेट चाहिए होता है। अब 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 उसका मिसाल है तो आप तो ghazal के आदमी हैं कि ghazal की वोकैबुलरी होती है। अब मैं कहूँ आपसे ऐसे थोड़ी बात करूँगा मेरे हम नफस मेरे हम नवा है, ये ghazal की वोकैबुलरी है, ghazal का एक guftugu का अंदाज़ है, तो उसकी अपनी वोकैबुलरी है ghazal की।
हम्म। बिल्कुल।
इसी तरह से हर सिन्फ की होती है और दोहे की भी एक अपनी वोकैबुलरी डेवलप होती चली गई अवधी में, ब्रज में। और फिर क्या होती है कि टेक्निक्स होती हैं हम्म, कि रूपक, इस्तियारा कैसे बनाया जाए, तशबीह कैसे बनाई जाए, कैसे इस्तेमाल किया जाए।
हम्म। हम्म।
अच्छा, इसकी एक खासियत ये रही दोहे की कि दोहा बहुत बड़ी बात को छोटे में कहना, हम्म, तो दो मिस, दो मिसरों में एक आप बड़ा सब्जेक्ट को एड्रेस करें, ये खासियत है दोहे की।
हम्म।
तो अब ये जिम्मेदारी और बढ़ जाती है लिखने वाले पे कि वो सारे तकाजे भी पूरे करे और उस सब्जेक्ट को उस खूबसूरती से डिलीवर भी करे।
हम्म।
तो हुआ क्या कि इन हज़ारों साल का जो ट्रैवल था, उस ट्रैवल में जो राइटर थे दोहे के, वो ये सीख चुके थे रीतिकाल आते आते कि हमें किस तरह इस्तियारे बनाने हैं, किस तरह हमें रूपक बनाने हैं, कैसे उन्हें बरतना है कि हम एक बड़ा सब्जेक्ट लेके आए।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो एक वो हमारा ब्रज तक आ गया था, आधुनिक काल तक आ गया। तो जब मैं पढ़ रहा था दिव्य एक अ, अभी बीस साल पहले तक थे दिव्य, वो ब्रज में लिख रहे थे,
हम्म। हम्म। हम्म।
शायद इंदौर के थे।
अच्छा।
और अपने मैंने दुलारे का आपसे जिक्र पहले ही किया कि दुलारे भी ब्रज में लिख रहे थे। ये दो मुझे अच्छे ब्रज के दोहा निगार मिले जो बहुत अच्छे दोहे कह रहे थे।
निगार मिले।
तो मैंने इन दोनों की दोहावली पढ़ी।
हम्म। हम्म।
जब दोनों की दोहावली पढ़ी तो मुझे बड़ी हैरानी हुई कि आधुनिक काल में क्या गज़ब की ज़बान है।
हम्म।
जब अब दुलारे का आप देखिए, ज़बान देखिए आप दुलारे का, आपको हिंदी urdu में दोहा आसपास भी नहीं आ सकता कोई इस ज़बान के, इस आहंग के, कि छन छन छवि की छाक को छैला छैल छकाई, छन छन छवि की छाक को छैला छैल छकाई, छठे छठे क्यों फिरत हो मोह मूर्छा छाई।
हम्म। हम्म। क्या बात है, क्या बात है।
तो अब अब ये कारनामा जो हुआ, ये हिंदी के बड़े बड़े राइटर, urdu के बड़े बड़े राइटर। अब आप ये देखिए कि शहरियार दोहा कहते हैं, हम्म, टूटी फूटी कश्तियाँ दरिया में गिरदाब, जीने मरने के लिए यही लम्हे नायाब। तो ये दोहा अगर आप शहरियार का देखेंगे तो वो अपने दोहों के तकाज़ों पे नहीं है पूरा।
हम्म।
उसकी वजह भी ये है कि वो एक क्लासिकल राइट ghazal के राइटर थे और ये अपने मंझे हुए एक दोहे के थे जो उस विरासत को लेके आ रहे थे, और शहरियार के पास कोई विरासत नहीं थी, किसी भी urdu वाले के पास कोई विरासत नहीं थी दोहे की।
हम्म।
तो ये जो बारीकी दोहे की है, अब आप इसमें आहंग भी देख लें, ज़बान देख लें, लोच देख लें, सब अपनी जगह है।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्यों है?
हम्म।
वो समझाने के लिए मैं अब आपको एक पढ़ देता हूँ। मैंने उसके बाद Bihari को, जब Bihari की Satsai पढ़ी तो मुझे कुछ बड़ी अजीब सी चीज़ें नज़र आईं।
हम्म। हम्म।
वो ये थी कि जो आधुनिक काल के या Bihari के बाद के दोहाकार रूपक और तशबीह, ये बड़े इम्पॉर्टेंट हैं।
हम्म। हम्म।
रूपक, इस्तियारे और तशबीह, ये दोनों बड़े इम्पॉर्टेंट हैं क्योंकि इतने बड़े सब्जेक्ट आप बिना इनके एड्रेस नहीं कर सकते।
इस्तियारे और तशबीह जी।
ये आप इस्तिलाहें लेके आए हैं, बग़ैर इसके आप एड्रेस नहीं कर सकते, तो इसकी बड़ी अहमियत है यहाँ पे।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो आ, हमने एक अब अब आप देखिए ज़बान, अब बात ज़बान की हो रही है, अब Bihari का आप एक दोहा देखिए, Bihari का क्या अंदाज़ है, ये मैंने आपको दुलारे का कोट किया।
हम्म।
Bihari कहते हैं, गड़े बड़े छवि छाक छकी, छगुनी छोर छटैन, रहे सुरंग रंग रगी, नहदी मेहंदी नैन।
हम्म। क्या बात है।
है। तो अब आप ज़बान अगर देखेंगे दुलारे की और आप ज़बान देखेंगे Bihari की, तो तकरीबन एक है।
हम्म।
लफ्ज़ों को कैसे बरतना है, आहंग कैसे बनाना है, है सौती आहंग लफ्ज़ों का जो आवाज़ें हैं वो तकरीबन एक जैसा, और इंतखाब लफ्ज़ों का एक जैसा, ठीक है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो वो क्या कर रहे हैं, इस ये वो वो उनकी विरासत थी, उन्हें दोहा ब्रज वालों को उनकी विरासत में मिला, ठीक है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
ये तो ज़बान की बात आ गई। अब मैं इस्तियारे बताता हूँ कि किस तरह से बनाए हैं दुलारे ने आधुनिक काल में, ठीक है। आज़ादी के पास का दोहा है ये। चख तुरंग माने इते छाके छवि की भांग।
हम्म।
ये दुलारे कह रहे हैं। चख तुरंग जो है वो नैनों के, नेत्रों के घोड़े, तुरंग घोड़े को कहते हैं।
हम्म। हम्म।
अब ये टेक्निक क्या है, चख तुरंग मतलब दो लफ्ज़ मिलाए और एक रूपक बना दिया।
हम्म। हम्म।
हमें पूरे मिसरे से रूपक नहीं बनाना है, दो लफ्ज़ों से जोड़ के।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो Bihari की एक बड़ी खूबसूरत टेक्निक थी कि Bihari के Satsai आप देखेंगे पाँच पाँच छः छः सात सात रूपक एक दोहे में, और दोहे को इतना बलीग कर देते थे बिहा, Bihari.
अच्छा।
वो टेक्निक थी बड़े सब्जेक्ट को एड्रेस करने की, तो ज़्यादा से ज़्यादा इस्तियारे, तो दो दो लफ्ज़ जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के इसी तरह उनके यहाँ आपको तशबीह भी मिलेंगी, हैं।
हम्म।
तो अब इनका दोहा मैंने आपको कोट किया, चख तुरंग माने इते छाके छवि की भांग। अब कह रहे हैं Bihari, नैन तुरंगम अलग छवि छरी लगी जहीं आई।
हम्म।
अब आप ये देखिए, नैन तुरंगम, वो कह रहे हैं चख तुरंग, चख नैन को ही कहते हैं, तकरीबन एक ही बात है।
हम्म। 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 बात एक ही है।
उसके बाद हम आते हैं दिव्य।
दिव्य अभी के हैं, बीस साल पहले। दिव्य ब्रज के, दिव्य कहते हैं फांद दीठ गुण मन घटई रूप कूप में डार।
हम्म।
फांद बांधना, बांधना किसे?
हम्म।
दीठ गुनी मतलब नज़र की दृष्टि की रस्सी, नज़र की रस्सी बांध के मन घट है मन के घड़े को रूप कूप में डाल, उस रूप के कुएं के अंदर डाल दे।
हम्म। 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 क्या बात है।
ठीक है, अब आप देखें एक दो तीन चार, एक मिसरे के अंदर चार रूपक,
चार चार अच्छा, हाँ।
चार इस्तियारे एक मिसरे में।
हम्म। हम्म।
कितना मुश्किल होता है जब हम बात कर रहे होते हैं कि दोहे में हम कैसे सब्जेक्ट लाएं, हम डिबेट कर रहे होते हैं कि दोहे में एक इस्तियारा कैसे आए, हमारे ghazal में एक इस्तियारा कैसे आए हैं आज urdu हिंदी में।
हम्म। हम्म।
लेकिन वहाँ उनके पास टेक्निक थी। अब आप ये देखिए कि Bihari क्या कह रहे हैं,
हम्म।
डीठ बरत बांधी अटुनि चढ़ धावत ना डरात। अब ये डीठ बरत क्या है? ये नेत्र रूपी रस्सी।
हम्म।
दीठ गुनी, दीठ दृष्टि, दीठ गुनी वो क्या थी?
हम्म।
नजरों की एक रस्सी।
हम्म। हम्म।
और डीठ बरत वो भी वही एक रस्सी है, नजरों की एक रस्सी।
हम्म।
लगभग तकरीबन रूपक की वही टेक्निक है जो Bihari के यहाँ थी आधुनिक काल के।
वही टेक्निक है।
तो इसलिए इनके दोहों में वो बलागत भी है, वो दोहे सारे तकाज़ों में पूरे हैं, उन पे वो आहंग भी है, उनके पास वो ज़बान भी है। हमने अभी देखा कि ज़बान की सतह पे भी लगभग वही है, रूपक पे भी वही है, हम्म, उपमा में भी वही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो तकरीब तो है क्या कि वो उनको वो उनको उनकी एक विरासत मिली है।
हम्म।
तो ब्रज में उन्हें विरासत मिली है, वो इसलिए वो कह पा रहे हैं।
वारिस है।
अब आ जाइए आप हिंदी के ऊपर और urdu के ऊपर।
हम्म।
हिंदी urdu तो दोनों आउट ऑफ डिबेट हैं दोहे में, इसलिए है कि उनका कोई, उनके पास विरासत नहीं है दोहे की।
हम्म। हम्म।
ना तो कोई urdu में नाम है दोहे का बड़ा जैसे Bihari का था, ना कोई ऐसा नाम है हिंदी में, कोई विरासत ही नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये वजह है कि वो तकाजे नहीं पूरे कर पा रहे हैं जो दोहे के हैं। और ये एक बड़ी वजह है दोहे के डाउनफॉल की जो मुझे लगती है।
बहुत बहुत शुक्रिया Anas साहब आपका कि आपने Radio Urdu को ये इतना वक्त दिया। उम्मीद करते हैं कि आपकी किताब अब वो काम करेगी urdu में कि जो काम अभी तक नहीं हो पाया दोहे के हवाले से, यानी एक मुतबर नाम के तौर पर Anas ke Dohe इंशाअल्लाह आने वाले ज़माने में पढ़े जाएंगे।
बहुत शुक्रिया।